आपको ये तो पता ही होगा कि महिलाओं को Shopping करने का शौक होता है, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी गजब की बात बताने वाले हैं जब Britain की एक महिला नींद में भी Shopping करती है। उसने इतनी Shopping कर डाली कि तीन लाख रुपए का कर्जा हो गया। नमस्कार, मैं हूं शेख जोया और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल सेगमेंट gajabkibat। जी हाँ, Britain की एक महिला नींद में भी Shopping करती है। उसे जब पता चला तो डॉक्टरों के पास भागी। डॉक्टर देखकर बोले, अरे ये तो दुर्लभ बीमारी है, समय पर इलाज नहीं किया गया तो काफी नुकसानदेह हो सकता है। डेली मेल की रिपोर्ट के मुताबिक ई सिक्स की रहने वाली केली नाइप्स ने 2006 में अपने पहले बच्चे को जन्म दिया। तब उन्हें महसूस हुआ कि वो नींद में चलने लगी है। यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन नींद में चलने की उनकी ये आदत जल्द ही एक दुर्लभ बीमारी में बदल गई। केली नींद में ही Shopping करने लगी। दिन की तरह रात में भी वो Shopping ऐप स्क्रॉल करने लगी। नतीजा, एक दिन उन्होंने अनजाने में सोते सोते तीन हजार पाउंड यानी लगभग तीन लाख रुपए की Shopping कर डाली। केली ने महंगा बास्केटबॉल कोर्ट खरीदा और सैकड़ों पाउंड मूल्य की मिठाइयों का ऑर्डर दे दिया। कलर के डिब्बे, किताबें, नमक और काली मिर्च रखने के बर्तन, एक वेंडी हाउस फ्रीज और टेबल भी खरीद डाले। उन्हें पता तब चला जब इन ग्राउंड बास्केटबॉल यूनिट की डिलीवरी मिली। केली देखकर सदमे में आ गई। उन्हें समझ ही नहीं आया कि आखिर इसका ऑर्डर उन्होंने कब दे दिया था। केली ने कहा, मैं खाने की कोई भी चीज वापस नहीं कर सकती थी। कलर के डिब्बे और वेंडी हाउस रख लिए क्योंकि मेरे बच्चों ने उसे देख लिया था। वे बहुत दिनों से उसकी मांग कर रहे थे। बात यहीं खत्म नहीं हुई। मार्च में केली को एक स्पैम मैसेज मिला जिसमें लिखा था कि मुझे बिलों के भुगतान के लिए सरकार चालीस हजार रुपए देने वाली है, मुझे सिर्फ एक फॉर्म भरना होगा। केली उस वक्त सो रही थी और सोते सोते उन्होंने फॉर्म भी भर दिया। ये जानकारी सरकार के पास जाने के बजाय साइबर क्रिमिनल्स के हाथ लग गई। उन्होंने साइबर क्रिमिनल्स को अपनी सारी अकाउंट डिटेल्स दे दी। फिर जब होश आया तो केली के बैंक खाते से ढाई सौ पाउंड निकल लिए थे। हालांकि केली बैंक से पैसे वापस पाने में कामयाब रही। इन्हीं डिटेल्स के आधार पर उसके खाते से अलग-अलग रकम निकलने के पांच बार प्रयास किए गए। केली को संदेह है कि उसकी जानकारी दूसरे साइबर क्रिमिनल्स को बेच दी गई है, क्योंकि कई लोगों ने मेरे बैंक खाते से पैसे निकालने की कोशिश की है। उसने कहा, मुझे कई बार अपने कार्ड रद्द कराने पड़े। वह जब भी सोने के लिए जाती है तो यह सोचकर कांप उठती है कि आज रात क्या होने वाला है, क्योंकि वो फोन या लैपटॉप कहीं भी रख दे। जब Shopping करनी होती है तो वहां से उसे उठाकर ले आती है और ऑर्डर कर देती है। डॉक्टरों का कहना है कि यह पैरासोमनिया नामक बीमारी का असर है। इस बीमारी के बारे में हम आपको हमारे हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा में जरूर बताएंगे। इसमें इंसान सोते समय असामान्य हरकत करने लगता है। उसे स्लीप एपनिया भी है, जो सोते समय उसके मस्तिष्क को आंशिक रूप से जगाने के लिए मजबूर करता है। फिलहाल उसका इलाज चल रहा है। ऐसी ही और ajab gajab बातें जानने के लिए बने रहें हमारे साथ। मैं हूं शेख जोया, आप देख रहे थे हमारा स्पेशल सेगमेंट gajabkibat। नमस्कार।